Bihar में इस बार मार्च का महीना ठंडा रहने वाला है। मौसम विभाग ने इस महीने सामान्य से अधिक बारिश होने की संभावना जताई है। आज शनिवार को प्रदेश के पांच जिले पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सिवान और सारण में वज्रपात के साथ बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। विभाग ने किसानों से अपील की है कि खुले में रखी खड़ी फसल का सुरक्षित स्थानों पर भंडार करें। तीन मार्च को पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, बक्सर, भोजपुर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, गया, जहानाबाद, नालंदा, नवादा, शेखपुरा, पटना, लखीसराय और बेगूसराय में बारिश होने की संभावना है, जबकि चार और पाँच मार्च को प्रदेश के दक्षिणी भाग के कुछ शहरों में बूंदाबांदी हो सकती है। मौसम विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान पटना सहित प्रदेश के 30 शहरों के अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो वहीं राजधानी पटना समेत 19 शहर ऐसे रहे हैं जहां की न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। प्रदेश का सबसे ठंडा जिला 9.5 डिग्री सेल्सियस के साथ किशनगंज रहा और सबसे गर्म इकतीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस के साथ मधुबनी जिला रहा। पटना में आज मौसम शुष्क बना रहेगा। दिन में बादलों की आवाजाही लगी रहेगी, हालांकि धूप भी निकली रहेगी। तो वहीं शुक्रवार को पटना के न्यूनतम तापमान में जीरो दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस की गिरावट और अधिकतम तापमान में एक दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखने को मिली है। पटना का अधिकतम तापमान अट्ठाईस दशमलव छह और न्यूनतम तापमान पंद्रह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। Bureau report, city post live.